नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Samachar kyari Hindi News channel में और झज्जर से एक बड़ी खबर आ रही है। गिरफ्त में आया हत्या का आरोपी। हम आपको बता दें कि एक नाबालिग सहित हत्या के मामले में दो आरोपी काबू किए गए हैं। डीएसपी बादली अशोक कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मामले की विस्तृत जानकारी दी है। आपको बता दें कि थाना आसोदा के एरिया में हुई युवक की हत्या के मामले में गहनता से कार्रवाई करते हुए झज्जर पुलिस की एक टीम द्वारा एक नाबालिग सहित दो आरोपियों को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की गई है। थाना प्रबंधक आसोदा निरीक्षक कुलदीप सिंह के नेतृत्व में पुलिस की टीम द्वारा मुस्तैदी से कार्रवाई करते हुए गांव रोहद निवासी एक युवक की हत्या के मामले में वांछित एक नाबालिग सहित दो आरोपियों को काबू किया गया है। सीआईए टू बहादुरगढ़ के प्रांगण में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान डीएसपी बादली अशोक कुमार ने मामले की विस्तृत जानकारी दी। डीएसपी अशोक कुमार ने बताया कि सतपाल निवासी गांव रोहद की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए थाना आसोदा में 15 नवंबर 2020 को आरोपियों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज किया गया था। उपरोक्त मामले पर कार्यवाही करते हुए थाना आसोदा की एक टीम द्वारा नाबालिग सहित दो आरोपियों को काबू किया गया। डीएसपी बादली अशोक कुमार ने बताया कि दोनों आरोपी 15 नवंबर 2020 को हत्या की वारदात को अंजाम देने के पश्चात मौका से फरार हो गए थे। उन्होंने कहा कि आपराधिक मामलों पर शीघ्रता से कार्रवाई करने तथा मामले के दोषियों को जल्द से जल्द पकड़ने के संबंध में एसपी झज्जर राजेश दुग्गल द्वारा विशेष रूप से कड़े दिशा निर्देश दिए गए थे। एसपी राजेश दुग्गल के दिशा निर्देश अनुसार कार्यवाही करते हुए उपरोक्त वारदात में वांछित दोनों आरोपियों को काबू किया गया। पकड़े गए दोनों आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए दोनों को अदालत बहादुरगढ़ में पेश किया गया। माननीय अदालत के आदेश अनुसार नाबालिग आरोपी को सुधार गृह हिसार भेज दिया गया, जबकि दूसरे आरोपी मोहित उर्फ आतंकवादी पुत्र राजबीर निवासी गांव रोहद को पूछताछ के लिए एक दिन के पुलिस रिमांड पर लिया गया। पुलिस रिमांड के दौरान पूछताछ में आरोपी से हत्या के कारणों के संबंध में खुलासा होने की संभावना है। उन्होंने बताया कि गांव रोहद में 15 नवंबर को गोली लगने से एक नाबालिग युवक की मौत हो गई थी। मृतक के परिजनों ने गांव के ही एक नाबालिग लड़के व मोहित उर्फ आतंकवादी नाम के युवक पर हत्या का आरोप लगाया था। उपरोक्त मामले के आरोपियों की तलाश में पुलिस ने कई जगह दबिश दी, जिसके पश्चात दोनों आरोपियों को काबू किया गया। पकड़े गए आरोपियों आरोपी मोहित ने प्रारंभिक पूछताछ में वारदात के बारे में खुलासा किया। आपको बता दें कि बुधवार को हुई पत्रकार वार्ता में डीएसपी बादली अशोक कुमार ने बताया कि मृतक युवक की आरोपी मोहित से जानकारी थी। गत 15 नवंबर को मोहित ने ही गांव के एक नाबालिग लड़के के जरिए मृतक को उसके घर से बुलाया था। तीनों उस दिन मोहित के घर पर थे। किसी बात पर उनमें आपस में कहासुनी हो गई, जिसमें गोली लगने से नाबालिग युवक की मौत हो गई। वारदात में इस्तेमाल किया गया हथियार आरोपी मोहित का था। वारदात के बाद दोनों मौका से फरार हो गए।
डीएसपी ने बताया कि करीब 20 वर्षीय मोहित उर्फ आतंकवादी का आसोदा के काला गैंग से जुड़ाव है। कुछ समय पहले दिल्ली में हुई एक हत्या के मामले में उस पर केस चल रहा है। दिल्ली में हुई हत्या के आरोप उपरोक्त मामले में पकड़ा गया। आरोपी मोहित कोविड पैरोल पर चल रहा था। हत्या के असल कारणों के बारे में पूछताछ के बाद ही स्पष्ट हो सकेगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान थाना प्रबंधक कुलदीप सिंह उपस्थित थे।